प्रत्येक व्यक्ति की चाह होती है माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से उसके घर में रखा जाने वाला धन का भंडार हमेशा भरा रहे। इसके लिए प्रत्येक हिंदू धर्म धन की देवी की कृपा पाने के लिए दीपावली की रात को माँ लक्ष्मी की विशेष रूप से पूजा अर्चना और उपाय करा करते हैं। बात करें अगर आपके धन रखने वाले स्थान की, तो वास्तु के अनुसार इसका चयन करते समय आपको विशेष ध्यान रखना चाहिए। अमूमन लोग अपना पैसा और गहना किसी तिजोरी या अलमारी में रखते हैं। अगर आपको लगता है कि आपकी तिजोरी में पैसा नहीं टिकता या फिर आपके ऊपर माँ लक्ष्मी की कृपा नहीं बरस रही है या फिर आपको अपनी मेहनत का सही फल नहीं मिल पा रहा है, अपने जीवन में आप काफ़ी परेशान और हताश हैं। जीवन में हताश होने की वैसे तो कई वजह है, लेकिन सबसे आम है आज के समय में पैसे की किल्लत सबसे आम है, क्योंकि पैसा एक ऐसी चीज़ है जिससे सभी को मोहमाया होती है। इसे कमाने के लिए वह दिन रात खूब मेहनत करते हैं, लेकिन जब आपके मेहनत की कमाई पानी की तरह बहने लगती है तो बहुत दिल दुखता है। पैसों का नुकसान या अधिक खर्च किसी को पसंद नहीं होता है। एक बार पैसे की तिजोरी खाली हो जाए तो उसे दोबारा भरने में बहुत समय लगता है। आज हम आपको कुछ ऐसे महा उपाय बताने जा रहे हैं जो कि आपको दीपावली की रात करने चाहिए। दिवाली पर माँ लक्ष्मी की पूजा की जाती है। ऐसे में जब आप हमारे द्वारा बताए कुछ उपाय कर लेते हैं तो आपको जरूर ही अपने जीवन में फायदा देखने को मिलता है। दीपावली की रात का महा उपाय। दिवाली की रात को एक भोजपत्र या पीला कागज लें। यह भोजपत्र का कागज का टुकड़ा चौकोर होना चाहिए। इस पर नई लाल कलम से स्क्रीन पर दिखाए जा रहे मंत्र को लिखिए। उसके बाद इसे माँ लक्ष्मी को अर्पित करें। इसके बाद इसी मंत्र का ग्यारह माला जाप करें। मंत्र जप के बाद इस भोजपत्र या कागज को अपने धन स्थान पर रख दें। चाहे तो इसे अपने सर्प में भी रख सकते हैं। ये महा उपाय जब आप करते हैं तो आपके जीवन से पैसे की किल्लत हमेशा के लिए दूर हो जाती है। अगर आपके ऊपर बहुत सारा कर्ज है तो आपको दिवाली पर यह उपाय करने चाहिए। हनुमान जी की नारंगी रंग की मूर्ति ले आएं। इसके सामने चमेली का एक मुखी दीपक जलाएं। इसके बाद इसको एक तांबे का छेद वाला सिक्का भी अर्पित करें। अब एक विशेष मंत्र का कम से कम ग्यारह माला जाप करें। मंत्र आपको स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है। मंत्र जाप के बाद धन लाभ और कर्ज मुक्ति की प्रार्थना करें। सिक्के को रात भर वहीं रख दें। अगले दिन सुबह इस सिक्के को लाल धागे में डालकर गले में धारण कर लें। जब आप आस्था के साथ यह उपाय करते हैं तब आपका सारा कर्ज उतर जाता है। तो यह थे दिवाली के दिन करने वाले कुछ महा उपाय।